हारत माता की मन्च पर विराजमान गुजरात के यशा स्वी मुख्यमंत्री स्रिमान विजय रुपानी जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथ ही स्रिमान नितिन गड़करी जी राज्य के उपमुख्यमंत्री स्रिमान नितिन भाई पतेल राज्य की पुर्वमुख्यमंत्री स्रिमती आनंदि बेन पतेल राज्य विधान सभाग्य अत्यक्ष सिमान रमन भाई वोराजी, मन्जपर विराजमान, केंद्रों और राज्य सरकारों के मंत्री महोदाए, उपस्तिच सभी साउसद महोदाए, विधायक महोदाए, पुझ्य संतगाण, सभी वरिष्ट महानुभाव, और विशाल संध्या में पधारे हुए, मेरे प्यारे भाईयों और बहनों। डबहोई बहुत बार आया, कभी बस में आता था, कभी स्कूर्टर पर आता था, कभी कार्यकरताओं की मिटिंग लेता था, कभी जन सभा को सम्भोदित करता था, नजाने कितनी कितनी यादें आप सब के साथ जुड़ी हुई हैं। लेकिन डबहोई में ऐसा विराट द्रश्य पहले कभी नहीं देखा। ये विराट जन सागर मान नर्दा की भक्ति का जीता जागता प्रतीक है। आज विश्व कर्मा जैंती हैं। भारत में सदियों से जो हाथ से काम करते हैं। पसीना बहाते हैं। स्रम करते हैं। निर्मान का कार्य करते हैं। टेक्निशन हो, एंजिनियर हो, मिस्त्री हो, मित्ती का काम करने वाले हो, चूने और सिमेंट का काम करने वाले हो। जो भी स्थापत्य से जुड़े हुए कामों से जुड़ा हैं। उन सब को भारत में विश्व कर्मा के रूप में देखा जाता हैं। आज ऐसे विश्व कर्मा की जैंती का पर्वा है। और इसलिए इससे बड़ा कोई उत्तम संयोग नहीं हो सकता है कि जब विश्व कर्मा जैंती पर विश्व कर्मा के उपासक, जिन जिन लोगों ने इस सरदार सरोवर डेम का निरमान किया है। उन सब के उस परिश्व का पुन्यस्मरन करते हुए। उनके उस कठाओर साधना का पुन्यस्मरन करते हुए। मा भारती को हिंदुस्तान का एब बड़ा सरदार सरोवर डेम सोगाद में देने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। हाईयो बहनो, यहां मुझे आज मेरे जन्मदिन की भी बहुत सारी भधाईया दी जा रही है। जिन-जिन लोगों ने बधाई दी है, जिन-जिन लोगों ने शुब कामना व्यक्त की है, मैं उनका रदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। और जिन-मदिन के साथ साथ जो भावना ये प्रगट की है, उस भावनाओं के अनुकुल, अपने आपको निखारने का, बनाने का, और पल-पल आपके सपनों के लिए जीने के लिए, मैं अपने परिश्ण की पराकास्ता करने में कोई कमी नहीं रखूंगा। जिऊंगा तो आपके सपनों के लिए, खपूंगा तो भी आपके सपनों के लिए। और आपके सपने साकार हो, इसके लिए सवासो करोर देश वास्चियों की सक्ति जुटा करके, एक नया भारत, एक न्यू इंडिया, उसको पांकर के रहना है, एक गांधी, दुबले पतले गांधी, सामर्मती के आश्रम में साधना करते करते हैं, देश वास्चियों को आजाजी के लिए जोड सकते हैं, तो मान नर्वदा के आश्रवाद से, सामर्मती के आश्रवाद से, देश के वीर पुरुषों के त्याँत तपस्या के आश्रवाद से, इस देश के महा पुरुषों की साधना के आश्रवाद से, सबासो करोर देश बासी आजादी के 75 साल होने पर एक नए भारत का अंदिरमान बनाने में कोई कमी नहीं रखेंगे ये मेरा पूरा पूरा विश्वास है भायो बहनों ये सरदार सरोवर डेम आज भारत के लोह पुरूस सरदार बलभाई पतेल की आतमा जहां भी होगी हम सब पर धेर सारे आसिरवाद वो हम पर बरसाती होगी दिर्जद रस्टा किसको कहते हैं 71 साल पहले आजादी के पहले मेरे भी जनम से पहले हम में से कईयों के जनम से पहले सरदार पटेल साहब ने सरदार सरोवर रेम का सपना देखा था बेजाजाद हुआ मैं आज बड़े विस्वाद के साथ कहना चाहता हूं कि दो महापुरुष अगर कुछ और साल जीवित रहे होते तो ये सरदार सरोवर रेम साथ सत्तर के दसक में ही बन करके ये पस्टिम के सारे राज्य सुजलाम सुखलाम बन गए होते हरे भरे हो गए होते हिंदुस्तान के अर्थ जगत को एक अभुद्पुर्व सामर्थ देने का सवभाग्य पस्टिम के इन राज्यों को मिला होता वे दो महापुरुष थे एक सरदार बलभाई पटेल जिनोंने नर्वदा नदी के महात्मय को सामर्थ को और गुजरात की आवश्यक्ता को मंत्वदेश महाराश्य गुजरात राजस्तान के जीवन को एक मान नर्वदा कैसे बदल सकती है इसका सपना संजोया था दिर्ग द्रश्टी से उस प्रोजेक्ट की कलपणा की थी और दूसरे दूसरे महापुरुष थे डॉक्टर बाबा साब आमबेड कर जिन लोगों को बाबा साब आमबेड करका है ध्यन करने का आउसर मिला है वो देख सकते हैं कि भातर भारत में जलक क्रांती के लिए जलक शक्ती के लिए वाटर बेड के लिए सामुद्रिक सामर्थ के लिए मंत्री परिशत के अपने अल्पकाल में भी जितनी योजनाएं जितनी कलपनाएं कुछ बाबा साब आमबेड करने रखी थी शायद एक सरकार इतना काम सोज भी सकती है जो काम बाबा साब आमबेड करने सोचा था अगर ये दो महापुरुष कुछ साल जादा जिवित रहते हमें उनके सेवाओं का लाब कुछ वर्ष अधिक मिला होता तो मेरे प्यारे देश वासियों आज बाड के कारण जो प्रदेश तबाह हो जाते हैं सूखे के कारण जहां का किसान मर रहा है ये सारी समस्याओं से देश पार निकलाता और देश प्रगती की नई उचाईयों को पार कर लेता है लेकिन ये हमारा दुर्भाग्य रहा है कि हमें इन दोनों महापुरुशों को बहुत पहले खोदे ना पड़ा आज ये सरदार सरोबर डेम भारत को समर्पित हो रहा है सवासो करोड देश वाचियों को समर्पित हो रहा है गांदी और सरदार की धर्ती से समर्पित हो रहा है जिस धर्ती पर बाबा साब आमबेड करकी जिन्द में एक नया बढ़लाव आया था गायकवार के खारण उस धर्ती से समर्पित हो रहा है देश की एक नई ताकत का ये प्रतीक बनेगा इस विश्वास के साथ आज इन सभी महापुरुशों को उनका स्मर्ण करते हुए ये बव्य दिद्य योजना आप सब के चर्मों में समर्पित करता हूं देश समाथियों को समर्पित करता हूं माभार्ती को समर्पित करता हूं भाईयों भहनों योजनाय बनना योजनाय पुरी होना बहुत स्वाभाविक होता है लेकिन शायद हिंदुस्तान में जितनी तकलीफे मान मर्दा को जहलनी पड़ी इस योजना को जहलनी पड़ी दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं थी जिसने इसमें रुकावटे पैदा ना किया वर्ल बैंक ने फैसला कर लिया सरदार सरोवर डैम के लिए पैसे नहीं देंगे भारत के लिए हजारो करोड रुपिये की इतनी बड़ी योजना आर्थिक मदद के बिना हो नहीं सकती थी और उसी वर्ल बैंक ने कहा कि परियावरन के विरोधी है अपक्रचार की आधी चलाने वालों ने इतना जूट फ्ला के रखा था भाईयों बैनों हमने भी ठान ली थी वर्ल बैंक और नो वर्ल बैंक हम भारत के पसीने से सरदार सरोवर डैम बना के रहेंगे और आज आज इसने बना दिया जिस वर्ल बैंक ने एंवार्मेंट के नाम पर परियावरन के नाम पर सरदार सरोवर डैम को मदद करने से इंकार कर दिया था 2001 में कच्छ के भूकम के बाद उसका पुनर निर्मान हुआ और वो इको फ्रेंडली एंवार्मेंट फ्रेंडली डेवलप्मेंट हुआ उसी वर्ल बैंक को गुजरात के भूकम के काम को वर्ल बैंक का एंवार्मेंट का सबसे बड़ा एवार्ड ग्रीन एवार्ड गुजरात को देने के लिए मजबूर होना पड़ा था अगर एक बार हिंदुस्तान के लोग संक्यल पर कर लेते हैं तो दुनिया के हर चनोती को चनोती देने का सामर्थ ये देश रखता है और उसी का परणाब है और सरदार सरोवर रेम का काम कभी कभी हमारे देश में राज्यों की शक्ती राज्यों की चनोती इसकी बहुत चर्चा होती रहती है कंपरेटिव स्टड़ी होता रहता है लेकिन पस्तिम भारत के हम कुछ राज्यों अगर आजादीव के बात का इतिहाद देखा जाए हम जादा से जादा इन इलाकों में विकांस के अंदर सबसे बड़ी कोई रुकावट बना है तो पानी बना है पानी का भाव पशू हो इंसान हो अपना खेत खलिहान गाउं छोड़ करके 200-200-400-400 किलोमेटर दूर चले जाते थे जहां पानी मिल जाएं वही पर 4-6 मेहना गुजारा करके जब वर्षा होती थी तो वापिस आते थे कभी किसे ने इस दर्दनाक जिन्दगी की कलपना की है बिना पानी को जिन्दगी कैसी होती है जब मैं गुजरात के मुख्मंत्री के रुप में काम कर रहा था सीमा पर जाना मेरा सभाव था बियस एप के जवान हो सेना के जवान हो मैं दिवाली उनके बीच मनाया करता था जब एक बार गुजरात की सीमा पर जाकर के बियस एप के जवानों के साथ बैठा तो एक बियस एप के जवान पीने के लिए पानी सेंकडो केमल सेंकडो उट पानी धोकर के लाते थे तब ये रिगिस्तान में देश की सुरुच्छा करने वाले हमारे जवानों को पीने का पानी मिलता था उस दर्थ को मैंने भली भाती अनुभव किया और जब सरदार सरोवर डेम का काम आगे बढ़ा तो मन में एक इच्छा जगी कि मैं भारत और पाकिस्तान की सीमा पर मेरे बियस एप के जवान जो बीना पानी रेगिस्तान में खड़े हैं मैं नर्वदा का पानी उन तक ले जाओंगा पाइप लैन लगाई 700 किलोमिटर दूर कई वर्षों से दसकों से उट जब पानी ढोकर के लाता था तम मेरे देश के रक्षा करने वाला जबान पानी को पाता था जिस दिन मैं पानी लेकर दूर्वदा का पानी लेकर पहुंचा आप मैंने बीए सेप के जवानों के चेहरे पर वो खुशी देखी थी वो एंजिनरिंग मेरे कल था कि हम आये यहां से पानी उठा करके 700 किलो मिटर दर्व नर्वदा का पानी पहुंचाया और पहुंचाने के लिए पानी को कभी कभी तो 60 मंजीला उचाई तक उठा करके ले जाना पड़ा फिर नीचे ले आये भाई यो बैनों पूरा सरदार सरोबर डेम एक एंजिनेरिंग मेरे कल है, कैनल नेट्वर्ग एंजिनेरिंग मेरे कल है और मैं तो देश के आर्टिटेक्टर्स को को स्ट्रक्टर्ल डिजाईंट करने वाले सिविल एंजिनियर इलेक्ट्रिकल एंजिनियर इन सभी विद्यार्थों से आग्रा करूंगा कि वो अपने अध्यम में प्रोजेक्ट के रूप में इसको लें घ्या बविश में निर्मान कार्य के लिए कैसी नई दिशा मिलती हैं आउसर मिलेगा भाव्यों बहनों ये गुजरात के नहीं ये मद्धप्रदेश, राजस्थान, महराष्ट्र, इनके करोडों किसानों के भाग्य को बदलने वाला प्रोजेक्ट गुजरात ने इसको लीट लिया और भाव्यों बहनों हमने कोशिश की, दुनिया भर की हमारी आलोचना करने के प्रयास हुए, अनाप, सनाप, जूठे आरोप लगाए गए, मा नर्दा का इस योजना को रोकने के लिए धेर साड़े सडियंत्र हुए, लेकिन हमने हमेशा ये करके रखा था, कि हम इसको राज नीति विबादों का विशय नहीं बनने देंगे, ये 21 सदी की भावी पीड़ी का भाग्य का निर्णाय करने वाली है, इसलिए राज नीति के भाशा के साथ हम अपने आपको नहीं जोड़ेंगे, और भाईयों भेनों, मैं आज भी उसका पालन करता आया हूँ, कितनी मुसीबते हुई है, किस ने मुसीबत की है, मेरे पास कच्चा चिठा है, लेकिन वो राज नीति मुझे करनी नहीं है, उस रास्ते पर मुझे जाना नहीं है। मैंने देखा है, गुजरात के सादू मात्मा, अद्यत्प का संदेज देना जिनके जीवन का काम था, लेकिन जब जब सरदार सरोवर नर्दा योजना की बात आई, मैंने देखा है, गुजरात का संतगान, उसने अगवाई की लड़ाई लड़ी, अंचन पर बैठे। इतना ही नहीं, जब वर्ल बैंक ने पैसे देने से मना कर दिया था, तो गुजरात के मंदिरों से भी सरदार सरोवर डेम बनाने लिए पैसे दिये गए थे, और तब जाकर के, ये सरदार सरोवर डेम बना है। और इसलिए ये किसी एक दल का, किसी सरकार का कारकम है सामने कभी नहीं माना। ये कोटी-कोटी जनों का कारकम है, पानी के लिए तरस्ते हुए लोगों के संकल्प का कारकम है, और ये पानी गुजरात की धर्ती को, सूखी धर्ती को, भायो बैनों जीवन में कुछ पल होते हैं, जो व्यक्ति के जीवन में बड़ी भावुक्ता से भर देते हैं, मेरे जीवन में भी मान नर्वदा के लिए कुछ भी करना, ये भावुक्ता से भरा हुआ है, क्योंकि मैं देखता हूँ, कि मेरी धर्ती मा, ये रुखी सुखी मेरी धर्ती मा, पानी के बुंद के लिए तरस्ती धर्ती मा, उसको जब नर्वदा का पानी एक बेटा देता है, उस बेटे के लिए, इससे बड़ी भावुक्ता क्या हो सकती है। मेरे राज्य की कोटी-कोटी माताएं बेटियां पढ़ाई छोड़ करके, सर पे बरतन ले करके, तीन-तीन किलोमिटर पीने का पानी लेने के लिए जाती थी थे साल, आठ साल, दस साल की बच्ची माँ को पानी लाने में मदद करती थी, पढ़ाई छोड़ देती थी एक बेटे के नाते, आज जब ये माँ नर्दा का जल उनकी मुसीबतों को मुक्त करता है तो इन कोटी-कोटी माताओं के आशिरवाद मुझ जैसे बेटे को मिले, इससे बड़ा जीवन का भावुपल क्या होता है वो अबोल पशो जो बोल नहीं पाते, मानवजाद की सेवा के लिए उनका शरीर काम आता है वो अबोल पशो पीने का पानी खाने के लिए गास चारा इसको पाने के लिए दोसो दोसो किलो मिटर पशो पैदल चले जाते थे, आज जब नर्दा का पानी पहुँचेगा हरा चारा मेरा वो पशो खाएगा अबोल पशो को पीने का पानी मिलेगा अबोल पशो भी जब आशिरवाद देता है तो भारत मा के बेटे के रूप में इन कोटी कोटी पशोओं के आशिरवाद भी मेरे लिए भावना का सबसे बड़ा पल होना बहुत स्वाभाविक है भावियो बेंडो मैं जन्मदीन मनाने वाले लोगों मसे नहीं रहा लेकिन जन्मदीन में और विश्व कर्मा जैंती हो और कोटी कोटी लोगों के पूरी शताब दी के भागय का निर्मान होता हो तो ये पल ऐसा पल इतने सालों में मेरे जीवन में कभी नहीं आया जो आज गुजरात ने मुझे दिया भावियो बेंडो विकास की तो ये एक बहुत बड़ी मिशाल है पंडित लोग इसको अध्यान करेंगे कॉंक्रीट कितना उप्योग हुआ कहते हैं कस्मीर से कन्या कुमारी और कंडला से कोहीमा आठ मीटर चौड़ा सिमेंट कॉंक्रीट का रोड बनाये जाए हिमालय से समंदर तक और कंडला से कोहीमा तक आठ मीटर चौड़ा सिमेंट कॉंक्रीट का रोड बनाया जाए उसमें जितना कॉंक्रीट लगता है इतना कॉंक्रीट इस प्रोजेक पे लगाये है भाई क्या कुछ नहीं करना पड़ा अर इसलिए भाईय बहनों ये नर्दा का पानी ये पानी नहीं है ये पारस है पारस और जब पारस का परस लोहे से होता है तो लोहा भी सोना हो जाता है वैसे ही ये पारस रुपी मा नर्दा का सपर्ष धर्ती के जिस कौने में होता है वो स्वनिम बन जाती है भाईयो बैनों और इसलिए भारत के स्वनिम भाग का काम ये नर्दा मही पारस रुपी मा के द्वारा होने वाला है ये मैं देख रहा हूँ किसान का भरा होगा पीने का पानी मिलेगा गुज्रात में आर्थिक रांती आएगी लेकिन हमारे देश में देखिए पस्चिम भारत पानी के लिए तरस्ता है और पूर्वी भारत उसको विकास के लिए बिजली चाहिए गैस चाहिए और आपने देखा आए जबसे हम दिल्ली सरकार में बैटे हैं केंद्र में सेवा करने का आपने मौका दिया है हमने भारत का संतुलित इवकास हो पस्चिम को पानी मिले पूरव को विजली मिले गैस मिले ताकि मेरा पूरव भी ताकतवर बने मेरा पस्चिम भी ताकतवर बने और मेरी भारत मा की दोनों भुजाएं सामर्थवान बने उस योजना को ले करके हम काम करते हैं बाईो बेनो ये सरदार सरोवर डेम एक किसी राज्य का नहीं है मुझे बराबर याद है जब राजस्थान को पानी दिया सरदार सरोवर डेम से राजस्थान को पानी दिया वसंद्राजी उस समय मुख्यमंत्री थी, बैरोसी शेखावात और जस्वन सिंग्जी, बैरोसी जी भारत के उपराश्पती थे, वो मुझे मिलने आए, उन्होंने मुझे कहा था, बैरोसी जी और जस्वन सिंग्जी ने कहा था, कि मोधी जी आपको मालूम है, ये राजिस्थान को पानी देने का मतलब क्या होता है, बड़े भावुक थे, और बड़े भावना से उन्होंने कहा, मोधी जी जराई तिहास देख लीजिए, थोड़े से पानी के लिए, सदियों पहले राजियों के बीच, तलवाने चलती थी, लड़ाईयां होती थी, राजियों के राजियों का पराजय हो जाता था, जय विजय का इतिहास बन जाता, और आपने कोई संगर्ष नहीं, कोई तनाव नहीं, कोई जगड़ा नहीं, कोई आंदोलन नहीं, सीधा सीधा सरदार सरोबर से नर्दा का पानी राजस्तान की सूखी धर्ती को दे दिया, बाड़मेर पाकिस्तान की सीवा तक पानी पहुचा दिया, भायो बैनो मैंने उन दो नेताओं की आँख में वो भावनाई देखी हुई है और मुझे खुशी है कि जब जब ऐसे लोगों को सासन करेने का मोका मिला है जिन के लिए दल से बड़ा देश है तब तम नर्दा योजना ने प्रगती की है जिन के लिए देश से बड़ा दल है उसमें नर्दा योजना को रुकावटे आई है आज ये डेम्ट का काम पुरा हुआ है मैं आदर पुरवक मंत्यप्रदेश की जनता का मंत्यप्रदेश के मुखमंत्री सिवराज्सी चवान का आदर पुरवक दन्यबाद करना चाहता हूँ आज ये योजना पुरी हुई है इसके लिए महराश्टर के मुखमंत्री स्रीमान देवेंद्र फणनविष महराश्टर की जनता उनका मैं रुदय से आभार व्यक्ता करना चाहता हूँ आज ये जोजना परिपुर्ण हुई है मैं उन मेरे आदिवासी भाईयों बेहनों का आदर पुरवक नमन करना चाहता हूँ जिनोंने सर्वजन हिताए सर्वजन सुकाए अपना कुछ छोड़ना भी पड़ा तो छोड़ने के लिए आगे आए और उनकी तरफ एक आदर के भाई के साथ आने वाली भी सरकारे देखेंगी ये मुझे भी स्वास है उनके सुक दुक की चिंता आने वाली भी सरकारे करेंगी ये मुझे पूरा भरोसा है मैं उन मेरे आधिवासी भाई बहनों को नमन करता हूँ जिनके त्याग के कारण, जिनके बलीदार के कारण आज ये भारत माँ 85 मेरी भारत माँ नर्वदा के जल से पुश्पित पलवित होने जा रही है इससे बड़ा जीवन का क्या सौब भागय हो सकता है भाईयो बहनों हमारे देश में भारत को एक बनाने का भगीरत काम सरदार साम ने किया अगर सरदार साम न होते तो देश कैसा बिखरा हुआ होता ये हम भली भाती समझ सकते है कश्बीर को छोड़ करके पुरे हिंदुस्तान को एक करने का काम सरदार साम के जिम्मे था उन्होंने करके दिखाया और आज हम एक भारत स्रेश्ट भारत का सपना ले करके आगे बढ़ रहे हैं लेकिन आजादी के बार इस महापुरुष को जिस रूप में देश को समझना चाहिए जिस रूप में इस महापुरुष की देश की पीडी को प्रेणा मिलनी चाहिए उसको किसी न किसी कारण से संभव नहीं हुआ मैं अपना पवित्र करतबे मानता हूँ कि हिंदुस्तान की आने वाली पीडियों में भी सरदार साब का नाम अमर रहे सरदार साब का काम अमर रहे सरदार साब की प्रेणा अमर रहे और कभी कभी प्रक्तिकात पक्षीजे वो प्रेणा का कारण भी बनती है और उसी सपने को पूरा करने के लिए दुनिया में आप मुझे बली बाती जानते हैं मुझे छोटा काम जमता ही नहीं है, न मैं छोटा सोचता हूँ, न मैं छोटा करता हूँ, सवासो करोड का देश जब मेरे साथ हो, सवासो करोड देश वाजियों के सपने हो, तब मुझे छोटे सपने देखने का हक भी नहीं है बाई. और इसलिए सर्दार साम का स्टेच्यू बनाने का अंदिरने किया, तो मन में ठान ली थी, ये दुनिया में सबसे उंचा होगा, दुनिया में सबसे उंचा। कुल मिलाकर करीब 190 मिटर और प्रतिमा होगी 182 मिटर, अमेरिका में जो स्टेच्यू अफ लिवर्टी है, उससे ये स्टेच्यू अफ उनुटी, हमारे सरदार साब की प्रतिमा, अमेरिका के स्टेच्यू अफ लिवर्टी से भी दो गुना उंची होगी, डबल होगी भाई। आप कल्पना कर सकते हैं दुनिया भर से लोग स्टेच्य अप लिवर्टी देखने जाते हैं हमारी याद दक्षिट गुजरात में जाओ तो सापुतारा है सवराष में जाओ तो गीर के लायन है कच्छ में जाओ तो बढ़िया सारेकिस्तान है उत्तर में जाओ तो मां अम्बे है थोड़ा आगे जाओ तो आबू है लेकिन ये मेरा इलाका ऐसा है कि जहां टूरिजम की संभावन आए है और इसलिए भावियो भहनों ये सरदार पटेल स्टेच्यो आप देख लेना मेरे शब्द लिख करके नगना रोजाना लाखो लोग यहां आते होंगे लाखो लोग आते होंगे तूरिजम का एक ऐसा सेंटर बन जाएगा यहां के हजारों गावों की रोजी रोटी का वो कारण बनने वाला है यह सपना मैंने देखा हुआ है और यही पर देश के आजाजी के लिए मर मिटने वाले लोग कुछ लोगों को लगता है मुठी भर लोगों ने ही देश को आजाद किया मुठी भर लोगों ने ही बलिदान दिये और गीद भी कुछी लोगों के गाए गए देश के आजादी के इतिहास को बुला दिया गया देश के लिए मन मिटने वालों को याद करने में कुछ लोग कत्राते रहे हैं 1857 से 1947 तक मेरे आदिवासियों ने हर हुकुमत के सामने लड़ाई लड़ी बलिदान दिये हैं एक साथ सो सो आदिवासियों को फांसी पर लड़का देते थे अंग्रेज वे जुकने को तयार नहीं थे आजादी जंग के अंदर हिंदुस्तान के हर राच में जहां जहां आदिवासियों है आजअदी के जंग में बलिदान देने में कभी वो पीशे नहीं रहा है जंग की शुरुवात करने में उसने एहम भूमी कानीवाई है मेरे देश की भावी पीडी को पता चलना चाहिए कि मेरे आदिवासी भाई जंगलों में रहे, पहाडों में रहे पहनने के लिए कपड़े नहीं थे लेकिन मैं आप भारती की आज़ादी के लिए बलिदान देने में कभी पीछे नहीं रहे उनका सम्मान होना चाहिए उनका गवरव होना चाहिए भावी पीडी को उनकी प्रेणा मिलनी चाहिए और इसलिए हिंदुस्तान में जहां जहां जिस जिस राज्य में आदि वासियों ने 1857-1947 तक आज़ादी के जंग में जो कुछ भी किया है हमारी सरकार उसका म्यूजियम बनाना चाहिए देश की भावी पीडी को हमारे आदि वासियों के लिए गवरव होना चाहिए अभिमान होना चाहिए माभारती के लिए मनने वाले उनके पुर्वजोष के प्रती सद्ध भाव होना चाहिए और इसलिए हिंदुस्तान के सभी राज्य जहां जहां आदिवास्यों के प्राक्रम की गाता है वहां ऐसा एक आधुनिक डिजिटल टेक्नोलोजी वाला वर्ट्यूल मुज्यम बनाना है आज उसकी शुरुवात सिलान न्यास करने का मुझे अउसर गुज्रात की धर्ती से मिला है धीरे धीरे हिंदुस्तान के सभी राज्यों में ये पनपेगा मैं इसे मेरे जीवन का बड़ा सवभाग्य मानता हूं और मेरे उन वीर आधिवास्यों को भग्मान विर्षा मुंडा से ले करके हमारे जाबू गाड़ा के नायका समाज तक के हार किसी के प्रती सर्दम और आधर का नमन करते हुए आज इस का सिलान न्यास भी करने का मुझे सोभाग्य मिला है और आने वाले समय में इसका भी लाग्य में यह पूरा सर्दार सरोबर डेम वाटर स्पोर्ट्स के लिए एडवेंचर वाटर स्पोर्ट्स के लिए रिक्रियेशन के लिए टूरीजम के बड़े सेंटर के लिए एक ऐसा यह जगा बनने वाली है जो हिंद गुजरात की सबसे आर्थी गतिवीदी वाला केंद्रा ये कल तक जो जंगल थे रोजी रोटी कमाने के लिए शेहरों में लोगों को भटकना पड़ता था अब रोजी रोटी यहां घड़ के सामने आएंगी ये काम होने वाला बड़ोद्रा से ले करके बरुट से ले करके रोड का निर्वान रेल का निर्वान तेज गति से चलने वाली गाड़ियों का निर्वान ताकि तूरिस लोग वहां आएं आराम से आएं और हिंदुस्तान का एक महत पूर्ण तूरिस सेंटर बने एक आगरा का ताज महाल सदियों पहले बना आज भी दुनिया में हम सिरब एक आगरा का ताज महाल दिखाते रहते हैं भाईयों हिंदुस्तान के हर कोने में दुनिया को देने के लिए दुनिया को दिखाने के लिए बहुत कुछ है ये सरदार सरोवर डेम, ये सरदार पढ़िल का स्टेच्यू, ये आदी वास्यों के पराक्रम की गाथा गाने वाला मुजियम, ये देश के और दुनिया के टुरिस्टों को आकर्शन का केंद्र बनने वाला है। डिक्टेल मैं उसका परिक्षन किया, जिस गती से काम चम रहा है, जिस प्रकार की टेक्नवाजी का उप्योग हो रहा है, सिखने समझने जैसा लगा। एक और काम के लिए बढ़ाई देना चाहता हूँ। पिछले दिनों क्योंकि सबको मालू होगा कि नर्दा मैया पहार से नहीं आती है, जंगलों से आती है। और इसलिए नर्दा मैया को जंगलों से हरा भरा रखने का भियान मद्द प्रदेश के मुख्यमंतर ने उठाया। करीब आठ नौ महिने पैदल यांतरा चली करोडों वृच्छ लगाने का भियान चला। इन करोडों वृच्छों के माद्यम से उन्होंने आने वाली शताब दिताग नर्दा का पानी कम न हो इसका बिड़ा उठाया है। मैं मद्द प्रदेश की जंता का मद्द प्रदेश के मुख्यमंतरी का इस पवित्र कार्य करने के लिए रदेश से बढ़ाई देता हूँ नदी बचाने का काम साइद पहले इस देश में ऐसा नहीं हुआ है। आज मैंने देखा हैं हमारे देश के कई संस्ताएं नदी बचाने का भियान चला रही है। परियावरन की रक्षा के लिए देश में जो प्रयाज हो रहे हैं ये प्रयाज भी रदेश से अनेक अनेक अभिनंदन के पात्र हैं और इसलिए इस महत्व पुनकार के लिए भी मैं रुदेश से सबको बढ़ाई देता हूँ भाई यो बहनों कल में रात को जब दिल्ली से चला तब एक दुखत समाचार मिले हमारे देश के एक वीर साइनिक वीर सेनापती और मुझे जब जब में मिला हमारे देश के मार्शल सिबान अर्जिन सींग 1965 की लड़ाई जिसके नाम से जुड़ गई है ऐसे एक वीर योद्धा 98 की उमार और अभी कुछ दिन पहले कारिकम में हम मिले पूरा उनिफॉर्म पहन करके आते थे वील्चेर पे आना पड़ता था और वो देखते ही खड़े होकर के सेल्यूट करते थे मौन को प्रार्थना करता था मार्थल आपने खड़ा नहीं होना चाहिए लेकिन वो एक ऐसे सोल्जर थे डिस्सिप्लिन उनके रगों में ऐसी थी वो ऐसे ही खड़े हो जाते थे कल जब उनको हाटे टकाया पता चला मैं अस्पताल उनको मिलने चला गया जजबा वो ही था स्पिरीट वो ही था शरीर साथ नहीं दे रहा था लेकिन रगों में भरी पड़ी उस डिस्सिप्लीन की तरपन नजर आती थी ऐसे एक वीर युद्धा वीर साइनिक उनको हमने खो दिया है मैं उनको आधर पुरवक नमन करता हूँ उनको सदाजनी देता हूँ और उनके प्राक्रम को ये देश हमेशा हमेशा याद रखेगा उनकी डिस्सिप्लीन को याद रखेगा उनकी त्यात तपश्य को याद रखेगा माभारती के प्रति उनके समर्पन को याद रखेगा और आने वाली पीडिया उनसे प्रेणा लेते हुए माभारती के लिए कुछ ने कुछ करने का संकल पकरेगी और 2022 में नया इंडिया बनाने की दिशा में सिद्धी प्राप्त करके रहेगी इसी एक भावना के साथ मैं फिर एक बार गुजरात सरकार का धन्यवाद करता हूँ गुजरात की जंता का धन्यवाद करता हूँ इन चारों सरकारों का भिनंदन करता हूँ जिनका इस प्रोजेक कि ऐसी मां दर्वदा को नमन करते हुए आप सबसे मैं आग्रह करता हूं कि दो मुठी बंद करके मैं बोलूँगा नर्वदे आप बोलिए सर्वदे आज मां दर्वदा है तो सब कुछ है नर्मदे पूरी ताकत से बोलिए नर्मदे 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 बहुत बहुत धन्यवाद झाल